हाई गाईज मैं विनोध और आप देख रहे हैं टाइक गुडी चैनल आज की इस वीडियो में आपको बताने बलाऊं कि आप रेली मी नाइनाइ में डवल टैप टू लॉक स्क्रीन सेटिंग कैसे करेंगे डवल टैप टू लॉक स्क्रीन सेटिंग करने के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को करदेगा सब्सक्राइब और बैल एकन को प्रेस करके ओल पर क्लिक कर देगा ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेसिंग लिए आपको सबसे पहले है सबसे पहले आपको सेटिंग मेंना है सबसे पहले आपको सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा से नीचे आना है यहाँ पे आपको home screen lock screen and always on display पे click करना है इस पे click करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा से नीचे आना है यहाँ पे आपको एक option मिल जाएगा double tap to lock का so guys यह हमारा double tap to lock screen setting अगर आप इस setting को enable कर देंगे और guys आप अपने phone के home screen पे double tap करेंगे तो guys आपकी phone की screen off भी हो जाएगी और आपका phone lock भी हो जाएगा अगर आप इस setting को enable कर देंगे तो so guys मैं setting को enable कर देता हूँ इस setting को enable करने से पहले अगर आप कोई video अच्छा लगे तो video को like and share कीजिगा और guys हमारे channel को जरूँ subscribe कीजिगा so guys मैं setting को enable कर देता हूँ इस setting को enable करने के बाद guys आप अपनी phone के home screen पे double tap करेंगे तो guys आपका phone lock हो जाएगा so guys अब मैं आपको check करके दिखाता हूँ जैसे guys यहाँ अपनी phone के home screen पे आ गया हूँ यहाँ मैंने double tap किया तो मेरा phone lock हो गया so guys इस तरीके से आप double tap के lock screen setting कर सकते हैं और guys आप कोई video interesting लगा तो video को like and share कीजिगा और guys ऐसी interesting videos देखने के लिए हमारे channel को जरूँ subscribe कीजिगा तब तक के लिए bye bye tada thank you